चीन है कि मानता नहीं। LAC पर सैन्य ढांचों के बदलाव के साथ अब चीन हथियारों की होड़ में जुटा है। समंदर से लेकर जमीन तक चीन दादागिरी कर रहा है। क्वाड की एकजुटता के आगे ड्रैगन की हेकड़ी निकल रही है। लिहाजा अब चीन शक्ति प्रदर्शन और जुबानी युद्ध लड़ने लगा है। ब्रिटिश युद्धपोत को खदेड़ने का दावा करता है, लेकिन सच्चाई इसमें कितनी है ये हम आपको दिखाएंगे। दगाबाज देश चीन क्यों बदल रहा है LAC पर बार बार सीन, हम आपको दिखाते हैं टॉप 9 चालबाज चीन।
आज से चीन में 13वां अंतर्राष्ट्रीय एरोस्पेस एक्सपो क्वांगतोंग प्रांत के चुआहाई में शुरू होने जा रहा है। 3 अक्टूबर तक चलने वाले इस एक्सपो में चीन, अमेरिका, Britain, Germany, Sweden, Switzerland, रूस, कनाडा और ब्राजील सहित लगभग 40 देशों के 700 कंपनियां भाग लेंगी। एयर शो में 100 से अधिक प्लेन और फाइटर प्लेन का प्रदर्शन किया जाएगा, जिनमें से लगभग 40% हथियारों को चीन पहली बार दुनिया को दिखाएगा। ईस्टर्न लद्दाख में LAC पर चीन के साथ तनाव के बीच भारतीय सेना की तैनाती में काफी बदलाव किया गया है। भारतीय सेना ने M777 howitzer तोप भी तैनात किए हैं। अमेरिका से ली जा रही M777 की कुल 7 रेजिमेंट बननी है। 3 रेजिमेंट बन गई हैं और चौथी रेजिमेंट बनने की प्रक्रिया में है। LAC पर अभी सबसे ज्यादा स्वदेशी 105 MA calibre की गन तैनात है। LAC पर चीन ने भारत के खिलाफ एक 3 लेयर साजिश रची है, जिसके तहत कैमरा, रडार और मॉनिटर सिस्टम तैनात किए गए हैं। इसके साथ ही चीन LAC पर जैमर सिस्टम भी लगा रहा है। इतना ही नहीं, चीन ने पूर्वी लद्दाख में अपने 5 लेफ्टिनेंट जनरलों को PLA की सर्वोच्च रैंक जनरल के रूप में प्रमोशन दिया है। इनमें सेना की 2, नेवी और वायुसेना के एक-एक जनरल शामिल हैं। चीन पूर्वी लद्दाख से सटी LAC पर अपनी स्थिति मजबूत करने में जुटा है। Open source intelligence the Intel Lab के मुताबिक डेपसांग प्लेन में दोनों देशों के मिलिट्री कैंप करीब 1 किलोमीटर की दूरी पर हैं। The Intel lab ने डेपसांग प्लेन के रकी नाले की सैटेलाइट इमेज जारी की है, जिसमें दोनों देशों के सैन्य कैंप 1.25 किलोमीटर की दूरी पर हैं। चीन ने क्वाड को लेकर एक बार फिर जहर उगला है। चीन ने कहा है कि वो क्वाड सिक्योरिटी डायलॉग का विरोध करता है। चीनी विदेश मंत्रालय ने यह भी दावा किया है कि क्वाड के कारण एशिया प्रशांत क्षेत्र में कलह बढ़ सकती है। चीन के इस बयान को क्वाड की एकता को चुनौती के साथ चेतावनी के रूप में देखा जा रहा है। वियतनाम जा रहा ब्रिटेन का एक युद्धपोत ताइवान जलडमरू मध्य से होकर गुजरा है, जिसके बाद चीन ने इस ब्रिटिश पोत को खदेड़ने का दावा किया। ब्रिटिश HMS Richmond युद्धपोत ने ट्वीट में संवेदनशील क्षेत्र से गुजरने की जानकारी दी है। ताइवान और चीन के बीच तनाव जारी रहने के बीच बीजिंग ने इस मुद्दे पर तल्ख प्रतिक्रिया दी। ताइवान ने चीन से संभावित खतरे के मद्देनजर लंबी दूरी के सटीक हथियार की जरूरत पर बल दिया है। ताइवान के रक्षा मंत्री चिउ को चेंग ने कहा है कि ताइवान को इन हथियारों की जरूरत है ताकि चीन को ठीक ढंग से रोका जा सके, जो हम पर हमला करने के लिए तेजी से अपनी प्रणाली विकसित कर रहा है। ताइवान ने इस महीने नई मिसाइलों सहित अगले 5 वर्षों में लगभग $9 बिलियन के अतिरिक्त रक्षा खर्च का प्रस्ताव दिया है। चीन में भारी बिजली कटौती के चलते हाहाकार मचा है। कई फैक्ट्रियां बंद हैं। बिजली की कमी से जूझ रहे चीन ने ये फैसला सरकारी उपक्रमों को पूरी बिजली सप्लाई करने के लिए दिया है। बिजली आपूर्ति में कटौती के चलते कई घर अंधेरे में हैं। इस इंटरनेशनल कस्टमर को क्रिसमस से पहले स्मार्टफोन और अन्य चीजों की आपूर्ति की कमी झेलनी पड़ सकती है। वर्तमान में चीन में 119 कनाडाई नागरिक हिरासत में हैं। इन्हें विभिन्न कारणों से जेल में रखा गया है। कुछ को कथित राजनीतिक या धार्मिक अपराधों के लिए जेल में बंद किया गया। रिपोर्ट के अनुसार कनाडा के जिन नागरिकों को जेल में बंद किया गया है, उन पर चीन सरकार ने अलग अलग तरह के आरोप तय किए हैं।
तालिबान में सत्ता संघर्ष क्या चरम पर है? कंगाली के कगार पर अफगानिस्तान में बच्चे क्यों हो रहे कुपोषण के शिकार? काबुल में कौन सा देश अपना विमान भेजने को तैयार हुआ? और दाढ़ी काटने पर तालिबान ने क्यों बदला अपना स्टैंड? तालिबान को लेकर आपको अफगानिस्तान में जो भी बड़ी खबरें आई हैं वो दिखाते हैं टॉप 9 तालिबान राज में।
अफगानिस्तान में तालिबान के बीच विभाजन की खबरें जोर पकड़ने लगी हैं। तालिबान के भीतर कला इस समय चरम पर है। अल जजीरा ने सूत्रों के हवाले से बताया कि तालिबान के मुख्य लोगों के बीच कला बहुत हद तक वास्तविक है। बता दें कि तालिबान की एकता के बारे में जनता का संदेह इस महीने की शुरुआत में ही बढ़ गया था, जब बरादर सार्वजनिक रूप से गायब हो गए थे। अफगानिस्तान में इस समय महंगाई चरम पर है। ईंधन से लेकर खाने की बढ़ती कीमत का असर लोगों के स्वास्थ्य पर पड़ने लगा है। बच्चे कुपोषण का शिकार हो रहे हैं। अफगानिस्तान में आटे की कीमतों में 30% की वृद्धि हुई है। सब्जियों में 50% की वृद्धि हुई है। कुछ अनाज और कई आवश्यक दवाएं मिलना मुश्किल है। तालिबान अफगानिस्तान में रह रहे लोगों के साथ साथ अपने लड़ाकों पर भी सख्त नियम लगाने जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान ने अपने लड़ाकों को चेतावनी दी है कि टूरिस्ट स्पॉट पर जाकर ना तो एंजॉय किया जाए और न ही सेल्फी क्लिक करके सोशल मीडिया पर पोस्ट की जाए, क्योंकि ऐसा करना इस आतंकी संगठन की इमेज के लिए खतरनाक हो सकता है। अभिनेत्री नुपुर अलंकार और उनकी बहन जिज्ञासा के लिए हर मिनट कठिन चुनौती लेकर सामने आ रही है। नुपुर अलंकार के जीजाजी अफगानिस्तान में थे जब तालिबान ने देश पर कब्जा कर लिया, तब से वे अभी तक लापता हैं। आज 38 दिन हो गए जब नुपुर के परिवार ने उनसे बात की थी। अफगानिस्तान की तालिबान सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को फिर से शुरू करने की अपील की है। तालिबान ने एयरलाइंस के साथ पूरा सहयोग करने का वादा किया है और साथ ही कहा है कि काबुल एयरपोर्ट की सभी समस्याओं का समाधान कर लिया जाएगा। एयरपोर्ट सभी घरेलू और इंटरनेशनल उड़ानों के लिए तैयार है। वॉशिंगटन पोस्ट की ओर से जारी एक नई रिपोर्ट में कहा गया है कि तालिबान ने अपनी आक्रामक कार्रवाई वसंत यानी जनवरी फरवरी में ही शुरू कर दी थी। तालिबान लड़ाकों से लड़ने वाले अफगान पुलिसकर्मियों को पिछले 6 महीने से वेतन नहीं मिला था। जवानों को वेतन न मिलने से उनके मनोबल पर बुरा असर पड़ा। इसके अलावा अफगान बलों में जो सबसे ज्यादा प्रशिक्षित जवान थे उन्हें बचाव अभियान में लगा दिया गया। अफगानिस्तान के नांगरहार प्रांत में तालिबान सरकार आईएसआई खुरासान के खिलाफ बड़ा ऑपरेशन चला रही है। ये इलाका आईएसआईएस का गढ़ माना जाता है। ऐसे में इस इलाके में तालिबान का धरपकड़ अभियान जारी है। बता दें कि अमेरिका सेना पर कुछ दिन पहले आईएसआई ने आत्मघाती हमला किया था, जिसमें 13 अमेरिकी सैनिक समेत करीब 200 लोगों की मौत हो गई थी। अफगानिस्तान में तालिबान और IS एक दूसरे के कट्टर दुश्मन माने जाते हैं। एक दिन पहले आई उस खबर को तालिबान ने खंडन किया है, जिसमें कहा गया था कि तालिबान ने दाढ़ी कटाने पर बैन लगा दिया है। लेकिन इस बाबत तालिबान हर जगह पत्र बांटकर इसे तालिबान का ऑफिशियल स्टैंड होने से इनकार कर रहा है। अफगानिस्तान में हजारा समुदाय को जमीन छोड़ने के लिए तालिबान मजबूर कर रहा है। तालिबान की सरकार बनने के बाद मध्य अफगानिस्तान में रहने वाले हजारा समुदाय पर कहर टूट रहा है। यहाँ के हजारा किसानों को पश्तून जमींदारों के इशारों पर तालिबानी निशाना बना रहे हैं। उनके जमीनों को छीना जा रहा है। यहाँ तक कि खेतों के साथ ही खलिहान और घरों से भी बेदखल किया जा रहा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज किसानों को देंगे 35 फसलों की स्पेशल वैरायटी का गिफ्ट। उधर आकाश मिसाइल के नए संस्करण का कहां पर परीक्षण हुआ, बॉर्डर पर क्या है सेना की तैयारी और किस आईएएस अफसर पर लगा है धर्मांतरण गैंग की साजिश में शामिल होने का आरोप। आपको देश की तमाम बड़ी खबरें दिखाते हैं टॉप 9 राष्ट्र में।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज देश के किसानों को 35 फसलों की स्पेशल वैरायटी का गिफ्ट देंगे। इसे आईसीएमआर ने विकसित किया है। ये वैरायटी जलवायु अनुकूल फसलों की है। पीएम आज National Institute of Biotech Stress Tolerance Raipur के नवनिर्मित परिसर का भी लोकार्पण करेंगे और कृषि विश्वविद्यालयों को ग्रीन कैंपस अवार्ड वितरित करेंगे। डीआरडीओ ने कल आकाश मिसाइल के एक नए संस्करण का सफल परीक्षण किया। ओडिशा के चांदीपुर स्थित इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज में आकाश प्राइम मिसाइल का परीक्षण किया गया। अपनी पहली उड़ान में आकाश प्राइम ने दुश्मन विमानों की तरह व्यवहार कर रहे मानव रहित हवाई लक्ष्यों को सटीक निशाना बनाया और नष्ट कर दिया। भारतीय सेना लगातार अपने दमखम के परीक्षण में जुटी हुई है। राजस्थान में सुदर्शन चक्र कॉर्प्स ने अपने व्यापक परीक्षण कार्यक्रम में मिसाइल टेस्ट किया, जिसने अपने टारगेट को सफलतापूर्वक हिट किया। सुदर्शन चक्र कॉर्प्स की first to strike air defence brigade की एयर डिफेंस यूनिट ने इस मिसाइल से फायरिंग की। यूपी के प्रयागराज में महंत नरेंद्र गिरी मौत मामले में आरोपी महंत आनंद गिरी, पुजारी आद्या तिवारी और संदीप तिवारी की 7 दिन की सीबीआई रिमांड मंजूर कर ली गई है। कोर्ट ने तीनों को आज सुबह 9 बजे से 4 अक्टूबर की शाम तक के लिए रिमांड पर भेजा है। इस बीच सीबीआई ने कल भी बाघम्बरी मठ में फॉरेंसिक टीम के साथ जांच की और वहां के लोगों से पूछताछ की। यूपी के सीनियर आईएएस इफ्तिखारुद्दीन पर लोगों को इस्लाम का पाठ पढ़ाने और धर्म परिवर्तन कराने का आरोप लगा है। इसके बाद उनके खिलाफ जांच बिठा दी गई। कानपुर के एडीसीपी पूर्व वायरल वीडियो की जांच करेंगे, जिसमें उनके सरकारी आवास पर लोगों को इस्लाम धर्म कबूल करने के फायदे बताए जा रहे हैं। ये वीडियो 5 साल पहले का बताया जा रहा है। सरकार ने इस मामले की जांच की बात कही है। 16 साल बाद मिले सेना के शहीद अमरीश त्यागी का अंतिम संस्कार आज उनके पैतृक गांव हिसाली मुरादनगर में किया जाएगा। अमरीश त्यागी 23 सितंबर 2005 को सियाचिन बॉर्डर के सतोपत पहाड़ पर तिरंगा फहराने के बाद अचानक लापता हो गए थे। उनका पार्थिव शरीर 16 साल बाद बर्फीली पहाड़ियों में मिला। छत्तीसगढ़ के बीजापुर में सीआरपीएफ कैंप पर नक्सलियों ने हमला कर दिया। दोनों ओर से जमकर फायरिंग हुई। घटना पामेड़ इलाके की है, जहां सड़क निर्माण का काम चल रहा है। तेलंगाना को पामेड़ और बासागुड़ा होते हुए बीजापुर को जोड़ने के लिए धर्मारम में सड़क बनाई जा रही है और वहां सीआरपीएफ के जवान तैनात हैं। ये नक्सलियों के धमक वाला इलाका है। एएसपी पंकज शुक्ला ने घटना की पुष्टि की है।
देश में कोरोना के नए केस में कल काफी कमी देखने को मिली है। 24 घंटे में कोरोना के करीब 15,000 नए केस सामने ही आए हैं, जो इससे पहले दिन के मुकाबले काफी कम है। कल 24,000 से ज्यादा लोग स्वस्थ हुए हैं और 181 लोगों की मौत हुई है। देश में इस समय कोरोना के करीब 2,84,000 एक्टिव केस हैं।
कोरोना की स्वदेशी वैक्सीन कोवैक्सीन को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता मिलने में और देर हो सकती है। सूत्रों के हवाले से खबर है कि WHO ने भारत बायोटेक से कुछ और तकनीकी जानकारियों पर सवाल खड़े कर दिए हैं। ऐसे में विदेश जाने वाले लोगों को, खासकर स्टूडेंट्स जिन्होंने कोवैक्सीन ली है, उन्हें और इंतजार करना पड़ सकता है।
पहले कोर्ट में गैंगवार और अब धमकियों की शुरुआत। दिल्ली में मंजीत महाल के करीबी की किसने हत्या की, कहां पर टूटा आसमानी बिजली कहर, कहां पर विधायक ने बताई रिश्वत लेने की लिमिट, योगी राज में कहां कंटेनर में तस्करी करके लाए जा रहे थे गौवंश। तमाम प्रदेशों की तमाम बड़ी खबरें आपको दिखाते हैं टॉप 9 राज्य विशेष।
दिल्ली के रोहिणी कोर्ट में गैंगस्टर गोगी की हत्या के बाद अब सोशल मीडिया पर धमकियों का दौर जारी है, जिसने पुलिस की चिंता बढ़ा दी है। गोगी के साथी रहे नामी गैंगस्टर काला जखेरी और लॉरेंस बिश्नोई ग्रुप की तरफ से उसकी लाश की फोटो के साथ एक मैसेज वायरल किया जा रहा है, जिसमें लिखा है, हम सब चुप बैठे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि हम मर गए, जल्दी धमाका होगा। ये नई जंग की शुरुआत है जो हमारे साथ नहीं है। अब से सब अपना ध्यान रखना, इस जंग में अब कोई सुरक्षित नहीं है।
दिल्ली की रोहिणी कोर्ट में गैंगवॉर की घटना शांत भी नहीं हुई है कि नजफगढ़ में मंजीत महाल के करीबी टिंकू की गोली मारकर हत्या कर दी गई। वारदात की सीसीटीवी फुटेज भी सामने आई है। खैरा रोड पर कार सवार टिंकू की कार के अंदर ही गोली मारकर हत्या की गई। पुलिस को शक है कि गैंगवॉर के चलते टिंकू की हत्या की गई। शक नंदू गैंग पर है।
मध्य प्रदेश के देवास जिले में आकाशीय बिजली गिरने से अलग अलग स्थानों पर 6 लोगों की मौत हो गई और 2 लोग घायल हुए हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान मृतकों के परिजनों को 4-4 लाख रुपए की आर्थिक सहायता देंगे। आकाशीय बिजली गिरने की दुर्घटना में घायल हुए 2 ग्रामीणों का इंदौर में उपचार चल रहा है।
एमपी के दमोह में बीएसपी विधायक रामबाई के पास ग्रामीणों ने पीएम आवास में रिश्वतखोरी की शिकायत की तो उन्होंने पंचायत प्रतिनिधियों और कर्मचारियों को जमकर फटकार लगाई। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि रिश्वत का पैकेज होना चाहिए।
कोनो से 9,000, कोनो से 6,000, कोनो से 5,000। भाई लेवे की हम जाने के रहे, लेकिन आटे में नमक बरोबर इतनो कितनो कि भाई ठीक है, हमें 1,500 रुपया बहुत।
कोविड महामारी की रोकथाम में खास भूमिका निभाने वाली आंगनबाड़ी की महिलाओं को योगी सरकार आज स्मार्टफोन से लैस करने जा रहे हैं। लखनऊ में आयोजित एक कार्यक्रम में सीएम योगी आंगनबाड़ी की 1,23,000 महिलाओं को स्मार्टफोन देंगे। इसके साथ ही नवजात बच्चों की वृद्धि का स्तर मापने के लिए हर आंगनबाड़ी केंद्र को इन्फोमीटर भी दिया जाएगा।
यूपी की योगी सरकार गोवंश की तस्करी रोकने के तमाम दावे करती है, लेकिन ये बदसूरत जारी है। ट्रकों में भर भर कर गोवंश की तस्करी की जा रही है। ये तस्वीरें सुल्तानपुर की हैं, जहां एक संदिग्ध कंटेनर की जांच की गई तो उसमें 23 गोवंश लदे मिले। सभी की मौत हो चुकी थी। मामले का खुलासा होते ही ट्रक ड्राइवर मौके से फरार हो गया। हरियाणा सरकार ने गुटखे और पान मसाले की बिक्री पर 1 साल के प्रतिबंध को और बढ़ा दिया है। पिछले साल जब कोरोना महामारी देश में फैली तो हरियाणा सरकार ने एक बड़ा कदम उठाते हुए राज्य में पान गुटखा की बिक्री पर रोक लगा दी थी, ताकि लोगों के सार्वजनिक जगहों पर थूकने पर रोक लगाई जा सके। नए आदेश के मुताबिक ये प्रतिबंध सितंबर 2022 तक लागू रहेगा। महाराष्ट्र सरकार में मंत्री और शिवसेना नेता अनिल परब की मुश्किलें बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। ईडी ने परिवहन मंत्री अनिल परब को मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में एक बार फिर समन जारी किया है, जिसमें उनको आज पेश होना है। इससे पहले भी अनिल परब को 29 अगस्त को ईडी ने समन भेजकर 31 अगस्त को हाजिर होने के लिए कहा था, लेकिन वे नहीं आए थे।
ईशा फाउंडेशन के संस्थापक सदगुरु जग्गी वासुदेव का कल हरिद्वार में अलग ही अंदाज देखने को मिला। सदगुरु जग्गी अपनी गाड़ियों के काफिले के साथ बाइक की सवारी करते दिखे। वे बाइक पर सवार होकर बाबा रामदेव से मिलने पहुंचे। सदगुरु ने जब अपनी मॉडर्न बाइक से हेलमेट उतारा तो बाबा रामदेव और आचार्य बालकृष्ण ने पैर छूकर उनका आशीर्वाद लिया।
आज कांग्रेस का हाथ थामेंगे कन्हैया और जिग्नेश मेवाणी। यूपी में बनाए गए मंत्रियों के विभागों का भी बंटवारा होगा। प्रियंका एक हफ्ते के लिए मिशन यूपी पर हैं, तो उधर बीजेपी ने क्योंकि पश्चिमी बंगाल के भवानीपुर वाले उपचुनाव को रद्द करने की मांग। इसके अलावा आज पश्चिम बंगाल में हुई चुनावी हिंसा की सीबीआई जांच के खिलाफ ममता सरकार की अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट में है सुनवाई। 5 राज्यों में अगले साल होने वाले चुनाव और सियासी हलचल से जुड़ी तमाम बड़ी खबरें दिखाते हैं टॉप 9 चुनावी बिसात में।
गुजरात में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस तैयारियों में जुट गई है। आज दोपहर 3 बजे जेएनयू छात्र संघ के पूर्व अध्यक्ष और सीपीआई के नेता कन्हैया कुमार कांग्रेस का हाथ थामेंगे। कन्हैया कुमार के साथ गुजरात से निर्दलीय विधायक जिग्नेश मेवाणी भी कांग्रेस में शामिल होंगे। दोनों नेताओं की पिछले दिनों राहुल गांधी से मुलाकात हो चुकी है। योगी सरकार में 2 दिन पहले ही शामिल किए गए मंत्रियों के विभागों का बंटवारा कर दिया गया है। कैबिनेट मंत्री जितिन प्रसाद को तकनीकी शिक्षा का जिम्मा दिया गया है। पलटू राम को होमगार्ड विभाग दिया गया है। संगीता बलवंत को सहकारिता, धर्मवीर प्रजापति को औद्योगिक विकास, छत्रपाल गंगवार को राजस्व, संजीव कुमार को समाज कल्याण और दिनेश खटीक को जल शक्ति का राज्य मंत्री बनाया गया है। यूपी में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को मजबूत करने के लिए पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी राज्य के एक हफ्ते के दौरे पर हैं। इस दौरान प्रियंका कई पुराने नेताओं और कार्यकर्ताओं से मुलाकात करेंगी। पार्टी के रणनीतिकार और सलाहकार समिति के साथ भी बैठक करेंगी। इसके अलावा वो कांग्रेस की प्रतिज्ञा यात्रा में हर मंडल पर सभा भी करेंगी। एआईएमआईएम के चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने उत्तर प्रदेश की कानपुर सभा में हैदराबाद के मशहूर चार मीनार को अपने अब्बा की इमारत करार दे दिया। ओवैसी ने कहा, मुसलमानों की हालत बैंड बजाने वालों जैसी है, जिन्हें शादियों में बाहर ही रोक दिया जाता है। शिवसेना ने अपने मुख्य पत्र सामना में कहा कि पता नहीं यूपी चुनाव तक और क्या क्या देखना पड़ेगा। शिवसेना ने ओवैसी को बीजेपी का अंगवस्त्र भी कह दिया। 3 कृषि कानून को वापस लेने की मांग को लेकर कल संयुक्त किसान मोर्चा के भारत बंद को लेकर फायदे नुकसान की राजनीति भी शुरू हो गई है। यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने कहा कि भारत बंद की सफलता ने बीजेपी के हाथ पैर फुला दिए हैं। बीजेपी उनका ही काम कर रही है जिनके हाथ में उनकी लगाम है। वहीं कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने कहा कि पूरा हिंदुस्तान किसान के साथ है। बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष दिलीप घोष ने चुनाव आयोग से पश्चिम बंगाल के भवानीपुर में 30 सितंबर को होने वाले उपचुनाव को रद्द करने की मांग की है। कल चुनाव प्रचार के आखिरी दिन दिलीप घोष के साथ टीएमसी के समर्थकों ने धक्का मुक्की और बदसलूकी की थी। हालात इतने खराब हो गए थे कि दिलीप घोष के सुरक्षा कर्मियों को बंदूक तक निकालनी पड़ी। किसी तरह भीड़ से उन्हें निकाला गया। भवानीपुर में कल दिलीप घोष के साथ हुई मारपीट के लिए टीएमसी ने दिलीप घोष को ही जिम्मेदार ठहराया है। टीएमसी के सांसद सौगात राय ने कहा कि भारी विरोध के बावजूद दिलीप घोष वहां गए थे। बीजेपी ने यह ड्रामा लोगों को ध्यान खींचने के लिए किया है, जबकि बीजेपी ने इस घटना के लिए ममता बनर्जी को जिम्मेदार ठहराया है। भवानीपुर से सीएम ममता बनर्जी चुनावी मैदान में है। ममता को यहाँ से बीजेपी की प्रियंका टिबरेवाल टक्कर दे रही हैं।
पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने कल अपनी कैबिनेट के साथ बैठक की। इस बैठक में चन्नी ने वीआईपी कल्चर पर अंकुश लगाने के लिए मंत्रियों को सुरक्षा का तामझाम कम करने को कहा है। उन्होंने सबसे पहले अपनी सुरक्षा कम कर इस ओर कदम बढ़ाया है। इसके साथ सभी सरपंचों और पार्षदों को सचिवालय और सरकारी दफ्तरों में एंट्री के लिए कार्ड जारी करने के निर्देश दिए हैं। जम्मू कश्मीर के दौरे पर पहुंचे रिपब्लिकन पार्टी ऑफ India के नेता और केंद्रीय मंत्री रामदास अठावले ने कहा कि महाराष्ट्र में शिवसेना, कांग्रेस और एनसीपी के साथ गठबंधन वाली सरकार 5 साल नहीं चल पाएगी। उन्होंने कहा कि शिवसेना और एनसीपी को एनडीए के साथ आना चाहिए। अठावले ने एक बार फिर कहा कि पंजाब के पूर्व सीएम अमरिंदर सिंह को कांग्रेस ने अपमानित किया है और उन्हें एनडीए में आना चाहिए।
T20 league में कैसे हैदराबाद ने राजस्थान रॉयल्स की मुश्किलों को बढ़ा दिया, हैदराबाद की जीत के हीरो कौन रहा, आज किन दो टीमों के बीच मुकाबला होना है, T20 league से जुड़ी तमाम बड़ी खबरें दिखाते हैं टॉप 9 T20 league.
T20 league में कल खेले गए मुकाबले में हैदराबाद सनराइजर्स ने राजस्थान रॉयल्स को 7 विकेट से हरा दिया। राजस्थान ने हैदराबाद को जीत के लिए 165 रनों का लक्ष्य दिया था, जिसे हैदराबाद ने 19वें ओवर में ही 3 विकेट गंवाकर हासिल कर लिया। प्लेऑफ की रेस से पहले ही बाहर हो चुकी हैदराबाद टीम की इस सीजन में ये दूसरी जीत है। राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ सनराइजर्स हैदराबाद की जीत में सबसे अहम भूमिका ओपनर बल्लेबाज जेसन रॉय की रही। जेसन रॉय ने ओपनिंग करते हुए तेज शुरुआत की। उन्होंने रिद्धिमान साहा के साथ मिलकर 57 रनों की साझेदारी की। जेसन रॉय ने सिर्फ 42 गेंदों में 60 रन की पारी खेलकर हैदराबाद की जीत की नींव रखी। इस शानदार पारी के लिए उन्हें मैन ऑफ the match चुना गया। हैदराबाद की टीम की ओर से जेसन रॉय के अलावा कप्तान केन विलियमसन ने भी शानदार बल्लेबाजी की। मध्य क्रम में जल्दी 2 विकेट गिरने के बाद केन विलियमसन एक छोर संभाले रहे और आखिर तक टीम को जीत दिलाकर ही मैदान से नाबाद लौटे। विलियमसन ने 41 गेंदों में नाबाद 51 रन बनाए, जिसमें 5 चौके और 1 छक्का शामिल था। अभिषेक शर्मा ने नाबाद 21 रन बनाए। प्लेऑफ के रेस से पहले ही बाहर हो चुकी हैदराबाद की टीम के लिए ये जीत सिर्फ जीत और हार के आंकड़ों को बेहतर करने में काम आएगा, लेकिन उसे राजस्थान रॉयल्स का खेल बिगाड़ दिया। इस हार के बाद राजस्थान रॉयल्स के लिए प्लेऑफ की राह थोड़ी मुश्किल हो गई है। राजस्थान के खाते में 10 मैच के बाद 8 अंक हैं। प्लेऑफ में बने रहने के लिए उसे बचे चारों मैच जीतने होंगे। राजस्थान रॉयल्स के कप्तान संजू सैमसन की शानदार 82 रनों की पारी बेकार चली गई। राजस्थान को 164 रन तक पहुंचाने में संजू सैमसन की शानदार पारी का अहम रोल रहा। संजू ने 82 रनों की पारी में 7 चौके और 3 छक्के शामिल थे। यशस्वी जायसवाल ने 36 और महिपाल लोमर ने 29 रन बनाए। राजस्थान के साथ मुंबई इंडियंस के लिए भी T20 league के प्लेऑफ में बने रहने के लिए बचे चारों मैच जीतने होंगे। मुंबई के भी 10 मैच के बाद 8 अंक हैं। अब दोनों टीमों के लिए चारों मैच जीतने के साथ बेहतर रन रेट बनाए रखने की भी चुनौती है। मुंबई को इस सीजन के दूसरे फेज में अब तक तीनों मैच में हार का सामना करना पड़ा है। T20 league में अब तक खेले गए मुकाबले के बाद पर्पल कैप और ऑरेंज कैप की रेस में कौन आगे है, इस पर भी एक नजर डाल लेते हैं। राजस्थान रॉयल्स के कप्तान संजू सैमसन 10 मैच के बाद 433 रन बनाकर पर्पल कैप पर कब्जा बनाए हुए हैं। वहीं ऑरेंज कैप की रेस में बैंगलोर के हर्षल पटेल सबसे आगे हैं। हर्षल ने 10 मैचों में अब तक सबसे ज्यादा 23 विकेट लिए हैं।
T20 league में आज शाम 7:30 बजे शारजाह में कोलकाता नाइट राइडर्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच मुकाबला होगा। कोई बड़ा उलटफेर नहीं हुआ तो दिल्ली की जगह प्लेऑफ में पक्की हो चुकी है, जबकि कोलकाता की टीम भी प्लेऑफ के लिए मजबूत दावेदार है। दोनों टीमों के बीच अब तक खेले गए 27 मैचों में केकेआर की टीम ने 14 मैचों में जीत हासिल की, वहीं दिल्ली को 12 मुकाबलों में जीत मिली। T20 league के पॉइंट टेबल में 16 अंक के साथ चेन्नई की टीम एक बार फिर टॉप पर पहुंच गई है। दिल्ली की टीम के खाते में भी 16 अंक हैं, लेकिन चेन्नई बेहतर रन रेट के आधार पर दिल्ली से ऊपर है। 10 मैच खेलने के बाद बैंगलोर की टीम के खाते में 12 अंक हैं और वो तीसरे नंबर पर है, जबकि कोलकाता की टीम 8 अंक के साथ चौथे नंबर पर है।
दुनिया में कहां किसानों और पुलिस के बीच हुई जबरदस्त झड़प। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने कोरोना वैक्सीन का बूस्टर डोज लेने के बाद क्या कुछ कहा और किस मशहूर अमेरिकी सिंगर को बच्चों के यौन शोषण केस में ठहराया गया जिम्मेदार, दुनिया की तमाम बड़ी खबरें दिखाते हैं टॉप 9 दुनिया में। बोलिविया के लापाश में किसानों और पुलिस के बीच जबरदस्त झड़प। पिछले एक महीने से यहां के कोका किसान संगठन नेतृत्व को लेकर संघर्ष कर रहे। प्रदर्शन के दौरान एक इमारत में आग लग गई। पुलिस ने किसानों को तितर बितर करने के लिए आंसू गैस के गोले भी छोड़े। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने कल कोरोना वैक्सीन की बूस्टर डोज ली। बाइडन ने फाइजर वैक्सीन की बूस्टर डोज ली है। इससे पहले जो बाइडन वैक्सीन की दोनों डोज ले चुके हैं। उन्होंने कहा कि महामारी को हराने और सभी को सुरक्षित रखने के लिए वैक्सीन बहुत जरूरी है। अमेरिका की सबसे बड़ी चिंता है कि अभी भी 77% लोगों ने एक ही डोज लिया है, जबकि 23% ने एक भी डोज नहीं लिया। मशहूर अमेरिकी सिंगर और केली को बच्चों की तस्करी और यौन शोषण के मामले में दोषी ठहराया गया। कोर्ट ने दोषी ठहराए जाने के बाद केली ने सिर झुका लिया। 54 साल की केली को 2 साल पहले भी बच्चों के यौन शोषण के दूसरे केस में दोषी ठहराए जाने के बाद जेल भेजा गया था। केली की सजा के ऐलान को लेकर अभी तारीखों का ऐलान नहीं किया गया। फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो के ऊपर एक शख्स ने अंडा फेंका। यह वाकया तब हुआ जब मैक्रो फ्रांस के लॉयन शहर में एक अंतर्राष्ट्रीय खाद्यान्न व्यापार मेला में गए थे। घटना के बाद इस शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया। पिछले साल 6 हफ्ते तक आर्मेनिया अजरबैजान के बीच लड़ाई के एक साल होने पर अजरबैजान की राजधानी बाकू में सैन्य मार्च निकाला गया। अजरबैजान की सेना के अधिकारियों और जवानों के हाथों में उन लोगों और जवानों के पोस्टर थे जिन्होंने युद्ध में जान गंवाई थी। युद्ध में 6,500 से ज्यादा लोग मारे गए थे। अमेरिका कैलिफोर्निया के वैंडनबर्ग स्पेस फोर्स बेस ने लैंडसेट 9 सैटेलाइट को लॉन्च किया। इस सैटेलाइट से जमीन पर होने वाले भौगोलिक बदलाव को मापने या चिन्हित करने में नासा की मदद करेगा। इसके जरिए भौगोलिक बदलाव के पीछे मानव और प्राकृतिक कारणों को भी समझने में मदद मिलेगी।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।